जमालपूर से रतनपूर रेलवे लाइन पर लगेगा पावर ब्लॉक और इस पावर ब्लॉक की वज़े से ट्रेनर का पड़ी चालन रहेगा इस्तागीत कौन कौन सी ट्रेन इस दिन नहीं चलेगी जानेंगे इस वीडियो अपडेट पे लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे जमालपूर नई ट्रेन के डिटेल्स के बाड़े में तो चलेए शुरू करते हैं आज का लेटेस्ट वीडियो अपडेट उससे पहले हमारे चैनल को नहीं कियें सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब पूर्पूर एलवे कोलकता परसासर ने रतनपूर जमालपूर एलखन पर निव अप लाइन इस्थापीत करने तथा कहलगाओ स्टेशन की यार्ड में होने वाली काड़े को लेकर के आगामी 31 अगस्त को पावर ब्लोक लगाने का निर्णे लिया है परसासर ने 25,000 वल्ट करेंट को कट आउप करेगा तथा ओवर ट्रैक्शन वायर की मनम्मत करने का आदेश दिया गया है सूत्रो ने बताया कि रतरपूर रेलवे स्टेशन से जमारपूर स्टेशन के बीच पोल नमबर 351-19A और 351-458-70B के साथ न्यू अपलाइन बिचाए गया है और यहीं पर पावर ब्लोक लिया जाएगा जिससे ट्रैक्शन कंट्रोल में मदद मिलेगी वहीं NTPC थर्मल पावर स्टेशन की साइडिंग कार्य काहलगाउं स्टेशन के बीच की जाएगी और यहाँ पोल संकियां 246-7A और 246-126.75 पर कार्य किया जाएगा गौरतला भाई कि जमालपूर अतनफूर एलखन के बीच निर्माधीर नए रेलवे सुरंग का कार्य अंतिम चरन में है और अंतिम चरन में पहुंच चुका है पट्री बिचान का कार्य तेजी से किया जाड़ा वहीं सुरंग के अंदर अलेक्ट्रिफिकेशन कार्य होना भी शुरू होने की उमीद है और अप निव लाइन कार्य के बाद डेलवे सुरंग बनकर तयार हो जाएगा पूरी तरह और अगर ऐसा हुआ तो अगली एक्टूबर महिने से निव टेनल चालू भी हो जाएगा इस रूट हो करके एक टेनल होने के बाद पैसंजरों को परिशान इसलिए होती है क्योंकि या तो एक ट्रेन को दूसरे स्टेसन पर रुखना पड़ता है उसके इंतिजार में ऐसे में पैसंजरों की परिशाने बर जाती है और पैसंजरों के द्वाड़ा जो ट्रेन में तैयार हो चुका है लेकिन अभी पूरी तरह सुरंग कंप्लेट नहीं हुआ है नई वीडियो में आपको हम कई और जानकारी देने वाले हैं नई टेनल अपडेट से जुड़ी तो यह अपडेट कैसा लगा नीचे कमेंट किके हमें अबसरता हैं